अब आपको बताते हैं कि दूध के प्रयोग की सावधानियां क्या हैं। ऐसा नहीं कि दूध गर्म किया, उबाला और पी लिया, ऐसा नहीं, उसके कुछ सिस्टम हैं। देखिए, जब सिस्टम से चलेंगे तो ये चीज़ें आपको फायदा पहुंचाएंगी, इन चीज़ों का लाभ आपको प्राप्त होगा। दूध के प्रयोग की सावधानियां क्या हैं? देखिए, पहली सावधानी यह है कि बिना उबाले हुए कभी भी दूध मत पीजिएगा। चाहे कोई कितना भी समझाए, लेकिन कच्चा दूध पीने से, बिना उबला हुआ दूध पीने से आप बीमार हो सकते हैं। या तो पाश्चराइज्ड मिल्क हो या उबाल करके अच्छी तरह से ठंडा करके तब दूध पीजिए। तांबे के बर्तन से दूध मत पीजिए। तांबा यानी कॉपर, और दूध में होता है सल्फेट, तो ये मिल के बन जाता है कॉपर सल्फेट यानी कि तूतिया, जो कि एक पॉइजन है, जो कि एक जहर है। तो तांबे के बर्तन से भूल कर भी दूध मत पीजिएगा। और ऐसा नहीं कि खुद नहीं पीते हैं तो भगवान शंकर को पिलाने पहुंच गए, तांबे के लोटे में दूध डाल के चढ़ा दिया, ऐसा करिएगा भी मत। तांबे के बर्तन से दूध कभी पीजिएगा भी नहीं और कभी भगवान को अर्पित भी मत करिएगा। दूध के साथ मछली का सेवन करना खतरनाक हो सकता है। अगर आपने दूध पिया है तो कम से कम अगले छह घंटे तक मछली मत खाइएगा, और अगर आपने मछली खाई है तो अगले छह घंटे तक दूध मत पीजिएगा, वरना आपको स्किन की प्रॉब्लम हो सकती है या फूड पॉइजनिंग के शिकार हो सकते हैं, इसकी संभावना बनती है। अगर पेट या त्वचा की समस्या हो तो दूध का प्रयोग कम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को दूध पीने से पेट में दिक्कतें होती हैं, दूध मत पीजिए। बहुत सारे लोगों को दूध पीने से स्किन में दिक्कत होती है, दूध मत पीजिए, या पीजिए तो डॉक्टर से पूछ करके पीजिए कि कैसे और कितना दूध पीना है, क्योंकि बहुत बार ऐसा देखा गया है कि जिनको स्किन की प्रॉब्लम होती है, अगर वो ज़्यादा दूध पीना शुरू कर दें तो उनके स्किन की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। अगर दूध अर्पित करते हैं तो इसे व्यर्थ ना होने दें। अगर आपको शिव जी को दूध चढ़ाना है शिवलिंग पर, तो आप एक लोटे में एक चम्मच दूध डाल करके चढ़ा दीजिए, एक तरीका तो ये है। और दूसरा तरीका ये है कि एक पात्र में, लोटे में, गिलास में, कटोरी में, भगोने में दूध भरिए, शिवलिंग पर स्पर्श कराइए और किसी निर्धन व्यक्ति को पात्र सहित, बर्तन सहित उसका दान कर दीजिए। आजकल तो दूध कार्टन में भी आते हैं, तो आप ऐसा करिए कि कार्टन को ले जाके शिवलिंग पर स्पर्श करा के कार्टन के साथ या थैली के साथ दूध किसी निर्धन व्यक्ति को दान कर दीजिए तो बहुत अच्छा रहेगा, ताकि उसका कोई और प्रयोग कर सके।
अब सबसे अहम बात पर आते हैं, जो आज का हमारा सबसे महत्वपूर्ण मामला है कि दूध के प्रयोग से दरिद्रता कैसे दूर होती है। दूध का गरीबी के साथ, दरिद्रता के साथ क्या कनेक्शन है और दूध के प्रयोग से दरिद्रता कैसे दूर हो जाती है। पहले आपको प्रयोग बताते हैं। सोमवार की रात को नहा वहा लीजिए, स्नान कर लीजिए, एक साफ पात्र में दूध ले लीजिए, एक साफ कटोरी में या गिलास में या लोटे में दूध ले लें। इसमें एक चांदी का सिक्का और थोड़ा सा शहद डालिए। अगर चांदी का गिलास है आपके पास तो उसमें दूध ले लें, उसमें सिक्का डालने की जरूरत नहीं है, उसमें केवल शहद डालिए। इस पात्र को चंद्रमा की रोशनी में रखिए, अपनी बालकनी में बैठिए या अपने छत पर बैठिए, चंद्रमा की रोशनी में इसको रखिए। अब इसके सामने बैठ करके शिव जी के मंत्र का जप करिए। पूर्व दिशा की तरफ बैठिए, चेहरा करके, सामने दूध से भरा हुआ गिलास या लोटा या कटोरी रख लीजिए, उसमें शहद और चांदी का सिक्का डाल लीजिए। इसके बाद एक मंत्र जपेंगे। मंत्र देखिए स्क्रीन पर, मंत्र है ओम दारिद्र्य दुख दहनाय नमः शिवाय। ओम दारिद्र्य दुख दहनाय नमः शिवाय। इस मंत्र का आपको कम से कम 108 बार यानी एक माला जप करना है। मंत्र जप करने के बाद 5 मिनट 7 मिनट रुकिए और इसके बाद इस दूध को प्रसाद के रूप में ग्रहण कर लीजिए। ऐसा हर सोमवार की रात को करिए और आप चाहें तो घर के सारे लोगों में इस दूध का जरा जरा सा प्रसाद आप बांट सकते हैं। अगर ऐसा निरंतर किया जाए, लगातार किया जाए, तो धन संबंधी जो मुश्किल है, धन संबंधी जो समस्या है वो दूर हो जाएगी। जो दरिद्रता जैसी स्थिति बनी हुई है वो स्थिति समाप्त हो जाएगी। दूध को लक्ष्मी भी माना जाता है। पुराने घरों में लोग जानते होंगे कि दो चीजों के जमीन पर गिरने से लोग बहुत नाराज होते थे। एक कहते थे कि नमक मत फेंको जमीन पर, बहुत पाप लगेगा, और दूसरा कहते थे कि दूध जमीन पर मत गिरने दो, दूध जमीन पर मत गिराओ, इससे लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। एक बात समझ लीजिए कि दूध का दुरुपयोग कभी मत करिएगा, क्योंकि अगर आप दूध का दुरुपयोग करते हैं, बेवजह दूध बर्बाद करते हैं, तो ऐसी दशा में आपकी जो मना स्थिति है, आपकी जो मानसिक स्थिति है, वो खराब होनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि दूध का डायरेक्ट एसोसिएशन है चंद्रमा के साथ, और अगर आप दूध बर्बाद करेंगे, दूध खराब करेंगे, तो चंद्रमा खराब होना शुरू हो जाएगा। जिनकी कुंडली में चंद्रमा खराब हो वो लोग दूध पीने से बचें, और जिनकी कुंडली में चंद्रमा कमजोर हो ऐसे लोगों को दूध जरूर पीना चाहिए।